नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं ABV एंटरटेनमेंट। दोस्तों, टीवी सीरियल अनुपमा में पिछले कुछ दिनों से चीजें अब सब पॉजिटिव हो रही हैं। शो में कमी चीजें हैं जिन्होंने कहानी पर नेगेटिव इम्पैक्ट डाला है। वनराज शाह के जाने के बाद सब कुछ सुधरता दिख रहा है, लेकिन यह सब बहुत लंबे वक्त तक ऐसा नहीं रहेगा। अनुपमा सीरियल में अभी तक पारितोष शाह को अपने पिता की जगह लेने की कोशिश करते हुए दिखाया गया है, लेकिन इस कोशिश में वह हर बार अपना ही मजाक उड़वाता है। मीनू और सागर की जोड़ी तोड़ने के लिए उसने डॉली को बुलाकर और भी ज़्यादा आफत मोल ली है और इसी वजह से उसे उल्टा नुकसान भी हो गया है, क्योंकि शाह निवास में आने के बाद डॉली भी अब अपना हिस्सा मांगने लगी है। वनराज शाह की गैर मौजूदगी में हर कोई अब अपना उल्लू सीधा कर रहा है, लेकिन इसी बीच अब कुछ ऐसा होने वाला है जिसे सुनकर बापूजी, तोशु, पाखी सभी के होश उड़ जाएंगे। अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि तोशु को पुलिस स्टेशन से कॉल आएगा कि उन्हें एक अज्ञात शव मिला है। पुलिस उससे आकर शव की पहचान करने के लिए कहेगी और यह बात सुनकर शाह निवास के हर शख्स का होश उड़ जाएगा। पुलिस दावा करेगी कि उन्हें अज्ञात शव के साथ जो भी सामान मिला है वह वनराज शाह का है। शाह परिवार के सभी सदस्य बदहवास हो जाएंगे और वो पुलिस स्टेशन की तरफ दौड़ेंगे। अनुपमा और अनुज कपाड़िया को भी इस बारे में खबर होगी, जिसके बाद वो भी हॉस्पिटल भागेंगे। शाह परिवार का इतना बुरा हालत पहले कभी नहीं देखा होगा आपने। जिन बच्चों ने हाल ही में अपनी मां की मौत को इतने करीब से लौटते हुए देखा है, वो अब पिता की मौत की खबर सुनकर बुरी तरह सदमे में हैं। बता दें कि रूपाली गांगुली और Gaurav Khanna starrer TV serial Anupamaa में सुधांशु पांडे अभी तक वनराज शाह का किरदार निभा रहे थे। हालांकि उनके अचानक जाने की वजह से शो में अब वनराज शाह को नहीं दिखाया जा रहा है। अब देखना होगा कि क्या मेकर शो के लिए कोई वनराज शाह को तलाशेंगे या फिर सचमुच उनके किरदार को शो से खत्म करने के लिए किसी नए विलन की एंट्री करवाएंगे।